नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे 24 जनवरी को रिलीज हुई वरुन्धवन की फिल्म स्ट्रीट डांसर 3D के 15 दिनों के बॉक्स आफिस कलेक्शन के बारे में इस फिल्म का बॉक्स आफिस पर क्लैश हुआ था बॉलिवुड की कुईन का ही जाने वाली कंग की वज़े से भी इस फिल्म की स्क्रीन काउंट शोज और बॉक्स आफिस कलेक्शन तीनों ही काफी जादा कम हो चुके हैं इस फिल्म की लीडिंग स्टार कास्ट में हमें दिखाई दिये थे वरुन दवन शद्दा कपूर नौरा फतेही प्रभुदेवा और अपार शक्ति खुराना वहीं इस फिल्म का निटेशन किया था रेमो डिसुजा ने वहीं इस फिल्म को प्रेड्यूस किया था टी सीरीज और रेमो डिसुजा एंटर्टेन्मेंट के बैनर तले इस फिल्म को दुनिया भर में लग बग 4,370 स्क्रीन पर रिलीस किया था इस फिल्म को काफी अच्छे थी और फिल्म के कलेक्शन में 30 से 40% की ग्रोथ देखी गई थी और फिल्म में अपने 30 दिन कमाई किती 17 करोट 76 लाग रुपय जिसे मिलाकर फिल्म का 3 दिनों का वीकेंड कलेक्शन हो गया था 41 करोट तीन लाग रुपए, वहीं फिल्म ने अपने शुरुवाती साथ दिनों में टूटल फर्स्ट वीक कलेक्शन किया था इंडिया नैट 56 करोट 77 लाग रुपए का, दूसरे हफते फिल्म के कलेक्शन रहते 14 करोट 14 लाख रुपए, अब बात करें फिल्म के तीसरे हफते की, त और सीज से फिल्म ने अपने 15 दूनों में बटो रहें 10 करोट 30 लाग रुपए, जिसे मिला कर इस फिल्म का टूटल वर्डवाइट कलेक्शन 15 दूनों का हो जाता है 95 करोट 30 लाग रुपए, तो दोस्तों आपने फिल्म देखी, आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता हैं, साथ ही आप भी वरुन दवन, शद्दा कपूर या फिर नौरा फतही के फैन हैं तो वीडियो को लाइक करने ना बूलें, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो करते ही चैनल को सब्सक्राइब, साथ में दिख रहा है बेल आकन को भी दबा दीजी, क्य यहां हम आपको देता हैं सारी मुविस की डेली बॉक्स ओविस कलेक्शन अपडेट्स